class 9 से एक्सरसाइज 2.5 है, Question Number 12 है। आइए देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। इसको दोनों तरफ इक्वल करना है, यानी जिधर ये लेफ्ट साइड जो दिया हुआ है वह राइट साइड के इक्वल होना चाहिए, यानी राइट साइड को हम सॉल्व कर लेते हैं तो लेफ्ट साइड के इक्वल आ जाएगा। तो हम लिखेंगे फ्रॉम आर एच एस, ये सेम रहेगा, इसको सेम लिख लेते हैं। इस ब्रैकेट को हम सॉल्व करते हैं, x minus y the whole square के फॉर्म में इसको तोड़ेंगे, तो यानी कि a minus b the whole square के फॉर्म में, तो x square plus y square minus two x y, इसको भी तोड़ते हैं, plus y square plus z square minus two y z, इसको भी तोड़ते हैं, z square plus x square minus two z x. अब हम क्या करेंगे, ये सेम लिखेंगे, जैसे है वैसे लिख देंगे इसको। अब यहाँ पे देखिए x square x square two x square y square y square two y square z square z square two z square minus two x y minus two y z minus two z x, ये सेम रहेगा। यहाँ पे हम टू कॉमन कर सकते हैं, सब में टू है तो टू कॉमन कर सकते हैं। X square y square plus z square minus x y minus y z minus z x, यानी कि ये ऐसे हम लिख सकते हैं इसको। ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा। अब बचा मेरे पास x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, यही बचा है। अब यह किसका फार्मूला होता है? फार्मूला होता है ये x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, और यही चीज़ हमको प्रूफ करना था, ये प्रूव्ड हो गया। इसको आप बनाइए, यह बेहतर क्वेश्चन है, ये इम्पोर्टेंट है class 9 में, इसको एग्ज़ाम में पूछा जाता है, तो इसको आप सॉल्व करिए। अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट करके मुझे बताइए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।